दोस्तों, HIMGUARD ro scale में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे कुछ दोस्त पूछ रहे थे कि सर, जब हम weighing scale बिजली पे लगाते हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये CHARGE हो चुका है, हंड्रेड परसेंट चार्जिंग हो चुकी है या फिर बिल्कुल लो BTTERY है। तो इससे हमें बहुत मुश्किल आती है, प्लीज़ बताएँ।
जब हम पावर सप्लाई पे लगाते हैं दोस्तों तो यहाँ इंडिकेटर ऑन हो जाता है और इसकी चार्जिंग स्टार्ट हो जाती है। और जब पावर ऑफ कर देते हैं तो यहाँ BTTERY पे कांटा चलने लगता है। तो उनका क्वेश्चन ये था कि हमें कैसे पता चलेगा कि जब हम कांटा ऑन कर देते हैं कि ये हंड्रेड परसेंट CHARGE हो गया है, BTTERY पूरी CHARGE हो गई है। तो दोस्तों, इसका आंसर इसी वीडियो में आपको मिलेगा। सबसे पहले मैं कांटा ऑफ करता हूँ, यहाँ से BTTERY ऑफ करता हूँ। अब मैं टर्न बाय टर्न दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे BTTERY पे कांटा हमने अब ये चला दिया है, इसको ऑन करते हैं। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, अभी आया D C seven point two nine. एक बार फिर मैं ऑन करता हूँ, ऑफ कर कर ये देखिए डीसी पे निगाह रखिए, D C seven point two nine, इसका मतलब क्या होता है। अब ऐसे ही मैं सेकंड कांटा सिक्स पॉइंट टू थ्री, अब एक और कांटा ऑन करता हूँ, यह है बीस किलो का, तो यहाँ आ रहा है six point six point four three. और ऐसे ही लास्ट में एक और करता हूँ। तो दोस्तों इसमें ख़ास बात क्या है दोस्तों, इसमें ख़ास बात ये है, हमने BTTERY पे कांटे को ऑन किया उस वक्त जहाँ BTTERY का स्टेटस आता है, जो जैसे ये कांटा बता रहा था, एक बार फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिएगा सेवन पॉइंट टू थ्री, मतलब कि ये BTTERY जो है ऑलमोस्ट फुली चार्ज्ड है, क्योंकि जब हम कांटे को ऑन करते हैं, यहाँ देखिए ये मैंने ऑन कर दिया, सप्लाई का इंडिकेटर आ गया। अब इसको मैं ऑफ कर कर दोबारा ऑन करता हूँ, यहाँ सेवन पॉइंट टू नाइन, मतलब कि मैक्सिमम वोल्टेज जब फुली CHARGE BTTERY हो जाती है तो seven point two nine volt show होती है। अगर हम इसको बंद कर दें, अभी मैंने बंद कर दिया, तो अब BTTERY पे देखते हैं तो इसकी सेवन पॉइंट टू नाइन के अराउंड आती है, मतलब कि ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट कांटा चार्ज्ड है। अब हम सेकंड की एग्जांपल लेते हैं। अब इसको हम BTTERY पे ऑन कर रहे हैं तो seven point six point one seven आ रहा है वोल्ट डीसी। अब इसको हम चार्जिंग पे लगाते हैं, अब इसका इंडिकेटर ऑन हो जाएगा। अब इसको कांटे को दोबारा हम रीस्टार्ट करते हैं तो अब ये CHARGE करने लगा है, वोल्टेज दिखाएगा सेवन पॉइंट टू नाइन, मतलब कि अब इसको अगर आठ घंटे हम लगा कर रखेंगे तो ये भी सेवन पॉइंट टू नाइन के अराउंड वोल्ट के पहुंच जाएगा। ऐसे ही ये कांटा है, अब इसको हम बिजली पे लगा कर देखते हैं दोस्तों अब इसको बिजली पे हमने लगा दिया है। अब इसकी वोल्टेज दोबारा चेक करते हैं कि कितनी आ रही है। ये आ रही है सिक्स पॉइंट सिक्स टू वोल्ट और बिना BTTERY के ये आ रही है सिक्स पॉइंट थ्री फाइव, मतलब कि इसको भी चार्जिंग की अभी ज़रूरत है। और इसको भी आप सात आठ घंटे लगाइए जब तक इसकी फाइनल रीडिंग सेवन पॉइंट टू नाइन या सेवन पॉइंट टू थ्री वोल्ट के करीब नहीं आ जाती। इसी तरह से चार वोल्ट का है, जब ये डाउन आ जाता है तो ये BTTERY low दिखाने लगता है।